पाचन क्रिया एक लंबी प्रक्रिया है जो भोजन को चबाने से लेकर मलत्याग तक होती है। यदि पाचन प्रक्रिया सही से न हो तो ऐसे में शरीर में काफी परेशानियां उत्पन्न हो सकती हैं। जो लोग अत्यधिक मसालेदार भोजन, जंक फूड इत्यादि का सेवन करते हैं, उनमें पाचन से संबंधित काफी समस्याएं दिखाई देती हैं। तो आइए देखते हैं कि पाचन से संबंधित कुछ समस्याएं और उनके लक्षण क्या हैं। क़ब्ज़ की समस्या। क़ब्ज़ की समस्या में मलत्याग करने में काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। जिस व्यक्ति को क़ब्ज़ होता है उसे कई कई दिन तक मलत्याग नहीं होता है। लगातार क़ब्ज़ की समस्या बनी रहने से बवासीर तथा आंतों के सूखने की संभावना बढ़ जाती है। अल्सर या पेट में घाव, यह एक प्रकार का घाव होता है जो भोजन के सही प्रकार से न पचने के कारण उत्पन्न होता है। पेट तथा आंतों में अल्सर के लिए कई कारण होते हैं, जैसे अत्यधिक मसालेदार भोजन, कॉफी तथा चाय का अत्यधिक सेवन। एसिडिटी, अत्यधिक अम्लीय भोजन करने से एसिडिटी हो सकती है। इसी के साथ साथ एसिडिटी का एक कारण पेट में हाइड्रोक्लोरिक एसिड की मात्रा का अधिक हो जाना भी है। इसी के कारण व्यक्ति के पेट तथा सीने व गले में जलन भी होती है। एसिडिटी के कारण गैस भी हो सकती है। दस्त, अत्यधिक मात्रा में भोजन कर लेने से दस्त की समस्या हो सकती है। दस्त से पीड़ित व्यक्ति को बार बार मलत्याग के लिए जाना पड़ता है। इसके कारण व्यक्ति के शरीर में पानी की काफी कमी हो सकती है। व्यक्ति को कमजोरी भी महसूस होती है। पाचन से संबंधित रोगों से बचने के लिए क्या करें? हम अपने आहार में पोषण से भरपूर चीजों को शामिल करें तो ऐसे में पाचन प्रक्रिया में कोई दिक्कत पैदा नहीं होती। हरी सब्जियां पोषक तत्वों से भरपूर होती हैं, जो न सिर्फ पाचन को सही करती हैं बल्कि शरीर को स्वस्थ भी बनाती हैं। जिन लोगों को क़ब्ज़ की समस्या है उन्हें ऐसे फल खाने चाहिए जिसमें फाइबर की मात्रा पाई जाती है। भरपूर पानी का सेवन करें। पानी की कमी से एसिडिटी की समस्या हो सकती है। प्रतिदिन थोड़ी मात्रा में व्यायाम तथा कोई फिजिकल एक्टिविटी भी करें। अगर आपको या आपके किसी परिजन को ऐसी किसी भी मुश्किल का सामना करना पड़ रहा है तो तुरंत किसी अच्छे व कुशल डॉक्टर से परामर्श लें। यदि आप गांव में रहते हैं और आपके गांव में Jiyyo मित्र क्लिनिक है तो आज ही Jiyyo मित्र क्लिनिक पर जाएं और जियो पैनल के सर्वश्रेष्ठ और अनुभवी डॉक्टर से परामर्श प्राप्त करें। अधिक जानकारी के लिए आज ही हमसे संपर्क करें। अंत तक देखने के लिए शुक्रिया। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना।